अरुनाचल प्रदेश के इटानगर के सिविल सेकेटरियेट में शुक्रवार यानी 8 अक्टूबर को जैन गार्डेन का उद्गाटन किया गया इस जैन गार्डेन का उद्गाटन मुख्यमंतरी पेमा खंडू ने किया मुख्यमंतरी खंडू ने आगे कहा कि इस नए पार्क का सेर करके लोग उर्जावन महसूस कर सकते हैं और बहुत जल्दी इस पार्क को आम लोगों के लिए भी खोलने पर विचार किया जा रहा है आपको बता दें कि जैन का मतलब होता है मेडिटेशन और शांती जो बहुत धर्म का एक हिस्सा है जापान की कला संस्कृती में जैन का एक एहम स्थान होता है अब इटानगर की ये जैन पार्क इसी सिधान पर बनाई गई है और ऐसी उमीदे है कि जल्दी इस जैन पार्क को आम लोगों के लिए भी खोला जाएगा, जहां आम लोग आकर सेड कर सकते हैं. कि अपना ट्रडिशन का साथ में डिस्प्ले करने के लिए हैं. हाँ बिल्कुल. आप यह पार्क जोब इसको चुब कॉंसी भूब था, तो मैंने कहा, कि एक बार इसको लोग देख जो पीया तो फिर इस पार्क का दिसी पार्क को एंजीख्या का आप लोग पूरिए कर पाएगा. दूसरा एक छोटा सा सवाल है सर आप लोगों के लिए कि आप लोग ओफिस में काम करके जब इस्ट्रेस होंगे या थोड़ा लगेगा कि थोड़ा सा और कमफोर्ट होके एक्स्ट्रा और काम करना चाहिए तो यहां बैठके चाई पीने का कोई ऐसा कुछ प्रबंद भी होग है सिर्फ पॉलिटिशन सी नहीं बल्कि यहां पर आपने जितने भी जो करमचारी है तो कुछ दसपना मिनिर का जो ब्रेक होते हैं तो देकिन का मिया और है वे वाक एराउंड सो उनका जो एनरजी लेवल है और भी बढ़ जाएंगे इस यहां पर वाक करने से आप इस पू पेज को लाइक करें शेयर करें और सब्सक्राइब करें और अगर आपको हमारी यह न्यूस पसंद आई तो इस न्यूस को भी आप शेयर करें और हर बार की तरह एक नोटिफिकेशन अगर अभी तक आपने कोवीड-19 वेक्सिन की डोज नहीं लिए तो आप कोवीड-19 वेक करें और हमारीय करें तक नहीं दोन आपको हमारी कोवीड-21 वेक्सिन कहले कोवीड-19 वेक्सित आपकोवीड-21